Welcome friends, Anjali kitchen and cook में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं।
सबसे पहले आप सभी ना navratri की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आज आपा बनाना वाला हाँ पूड़ी हलवा, साथ में बनाऊंगा आलू की सब्जी और चने की सब्जी बनाऊंगा। navratri special thali है, अष्टमी नवमी की थाली है, तो इसमें ज़रूर ट्राई करो। अगर थे मेरा चैनल में नया हो तो मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लो। तो सबसे पहले आपा बनाऊंगा हलवा, तो इसकी रेसिपी मैं मैं दे चुकी हूँ। और सबसे पहले आपा लूँगा कढ़ाई, जिसमें डालूंगा दो चम्मच बढ़िया घी। घी ना पहले आपा मेल्ट करेंगा, जब घी गल जाओगो तब इसमें आपा डालेंगा हाफ कप सूजी। सूजी ने तेल घी के साथ अच्छी से इस तरह से मिला लूँगा, दो मिनट के लिए चलाते रहूँगा, फ्राई करते रहूँगा। अब डालेंगा वन बाई फोर्थ कप आटा। अब इस दोनों ना आपा लगभग चार मिनट के लिए मीडियम लो फ्लेम में रखते हुए फ्राई करेंगे, जब तक इसको कलर ब्राउन नहीं हो। तो देखो अपना हलवा को कलर ब्राउन होने लग गया है, इस तरह से चलाते चलाते हल्को सा डार्क और हो जाओगे कलर इसको। तो देखो इस तरह से। तो अब इसमें आप डालेंगा पानी। तो अठा मैं टोटल दो कप पानी डालूंगी, चूँकि आप सूजी डाला है तो सूजी बहुत पानी पीवा है और ज़्यादा पानी डालने से क्या हो ना गुठलों को नहीं पड़ा, ध्यान रखियो। ज़्यादा पानी डालने से बिल्कुल भी हलवा में गुठलापन को नहीं आवा, बहुत ही स्मूथ हलवा बनकर रेडी हुआ। अब अठे मैं डाल दी हूँ केसर का कुछ धागा, इसमें भी आप मिक्स कर लूँगा। फिर अब आप डालेंगे अठा चीनी, तो मैं अठा हाफ कप चीनी डाल रही हूँ, चूँकि हलवा की क्वांटिटी हमेशा आप जितना मेज़र लें उससे ज़्यादा बढ़ जावा, बहुत क्वांटिटी बढ़ जावा। तो और वन बाई फोर्थ कप, तो टोटल अठा मैं डाली हूँ half cup plus one by four cup चीनी। और चीनी थी अपना टेस्ट का अकॉर्डिंग कम बेसी कर सको। चीनी ने भी अच्छी से मिक्स कर लूँगा। देखो आपको कितना अच्छा कलर आ गया ना। अब अठा मैं डाल दूँगी ड्राई फ्रूट्स, तो मैं अठा काजू डाली हूँ, बादाम डाली हूँ, साथ में पिस्ता डाली हूँ। थे अपनी पसंद की कोई भी ड्राई फ्रूट्स डाल सको। तो इस तरह से देखो अपना हलवा बनकर तैयार है, काफ़ी स्मूथ, बिल्कुल भी कोई गुठला उठला नहीं है इसमें, लम्स नहीं है, तो बहुत ही टेस्टी सा हलवा बनकर तैयार है। अब आप गैस की फ्लेम में बंद कर देंगे। अब आप बनाऊंगा चना की सब्जी। तो चना की सब्जी बनाने के लिए देखो अठा मैं एक कप चना ली थी, जिसने मैं रात भर भिगो कर छोड़ दी थी। थे चाहो तो चार से पाँच घंटे के लिए इसमें भिगो दो, जितना सॉफ्ट हो जाओ और हाथ से टूटने लग जाओ। अब एक कुकर ले ली हूँ, जिसमें आप इस चना ना अच्छे से धो कर डाल दूंगा। चना ना बिल्कुल अच्छी से पानी से दो से तीन बार वॉश कर ली, उसका बाट ही डालियो। अपना चना अच्छे से फूल चुका। अब इसमें आप डालेंगा पानी, तो इतना पानी डालेंगा जितना मैं चना अच्छी से डूब जावा बस। अब आप इसमें फोर व्हिसल से लगाऊंगा, चार सीटी तक अपन इसमें सिजानो है। तो देखो अपना चना बहुत अच्छी से सीज चुका, हाथ से टूटने लग गया इस तरह से। देखो बहुत ही अच्छा अंदर तक टूट चुका है। अब एक कढ़ाई लूँगा जिसमें डालेंगा एक चम्मच घी, चूँकि आप यह प्रसाद के लिए बना रहा, और आटा डालेंगा वन बाई फोर चम्मच जीरा। अब दो चम्मच डालूंगी धनिया पाउडर, वन बाई फोर्थ चम्मच डालूंगी अठा हल्दी, हाफ चम्मच डालूंगी लाल मिर्च और हाफ चम्मच डालूंगी अठे से एक नमक। इन सब ना आप अच्छे से मिला लेंगा। तो काफ़ी अच्छी सा मसाला पानी के साथ मिल चुका है। अब आप इस घी में इस मसाला ना डाल दूंगा और इस तरह से दो मिनट के लिए इसमें फ्राई करेंगे मसाला ना।
देखो अपने मसाला बहुत अच्छे से फ्राई हो चुकी है। अब आप डालेंगे दो कटी हुई हरी मिर्च। थे चाहो तो अगर इसने चाहो तो स्किप भी कर सको, लेकिन बहुत ही अच्छा फ्लेवर आवा इसका। अब आप डाल दूँगा अठा सारा चना ना जो आप अभी सिजा कर रखा था। अब चना ना और इसमें मसाला ना सबने अच्छे से मिक्स कर लूँगा, एक साथ मिला लूँगा और हाई फ्लेम में रखते हुए हल्को से इसमें आप ड्राई कर लूँगा। तो लिक्विडों से सब्जी बनकर तैयार हो जाओगी ना, या लिक्विड फॉर्म में रहोगी ज़्यादा ना बिल्कुल ड्राई रहेगी। तो मैं थाने दिखाऊंगी कितना आप आपाना इसमें ड्राई करना, कितना पानी ना सुखाना हुआ। तो देखो इस तरह से थोड़ा सा और आप इसमें ड्राई करूँगा। देखो अपनी चने की सब्जी बनकर तैयार है। अब मैं गैस के फ्लेम ना बंद कर दूंगी। अब आप थाली में इसमें डालूंगा। अब आप बनाऊंगा था आलू की सब्जी। तो आलू की सब्जी बनाने के लिए देखो आप मैं ले ली एक कढ़ाई जिसमें डालूंगी एक चम्मच घी, चूँकि ये प्रसाद के लिए बना रहा है इसे घी डाल रहा। वन बाई फोर चम्मच डालेंगे जीरा और हाफ इंच में अदरक डालूंगी, कटी हुई अदरक है इसमें अच्छे से फ्राई कर लेंगे एक मिनट के लिए। और हरी मिर्च ने भी साथ में मिक्स कर कर फ्राई कर लेंगे। अब डाल दूंगी आटा में कटा हुआ टमाटर। तो मैं एक टमाटर ली थी जिसने कट कर ली थी। अब टमाटर, हरी मिर्च और अदरक ने एक साथ आप फ्राई कर लूँगा। तो एक मिनट के लिए प्रोसेस करूँगा, उसके बाद आप इसमें टमाटर ना ढक दूंगा। फ्राई की ही मसाला बहुत ही अच्छी लगा खाना में। और अब इसमें मैं ढक दूंगी एक मिनट के लिए ताकि अपना टमाटर सॉफ्ट हो जावा। तो देखिए एक मिनट हो गया है, अपना टमाटर सॉफ्ट हो चुका है। और देखो इस तरह से टूटना लग गया है। जब इस तरह से चूर होने लग जाओ ना तब आप इसमें डालेंगे आलू। तो मैं सिजा हुआ आलू डाल रही हूँ, चार पीस मैं आलू ली थी सिजा हुआ मीडियम साइज का जिसना कट कर ली थी। अब इसमें मैं डाल दूंगी। अब अठा मैं डालूंगी नमक। अब डालेंगे हल्दी वन बाई फोर टी स्पून, लाल मिर्च डालेंगे वन बाई फोर टी स्पून, धनिया पाउडर डालेंगे अठा से आपका दो टीस्पून, वन बाई फोर टी स्पून डालेंगे गरम मसाला। इन सभी ना आप अच्छे से चला लेंगे, मिक्स कर लेंगे और लगभग तीन से चार मिनट के लिए हाई फ्लेम में रखते हुए इसमें आप फ्राई करेंगे। ज़्यादा फ्राई नहीं करना हुआ, बस तीन से चार मिनट के इसमें आप फ्राई करेंगे। हल्को सो ब्राउन, हल्को सो कलर चेंज हो जाएगा इसको। उसके बाद इसमें आप डालेंगे पानी हाफ ग्लास। तो हाफ ग्लास पानी डाल रही हूँ। थे पानी अपना अनुसार कम बेसी कर सको, जितना गाढ़ो और जितना पतलो थे खाना पसंद करो झोलना उस हिसाब से थे कम बेसी कर सको। अब इसमें आप दो से तीन मिनट के लिए इस तरह से बॉईल करेंगे। साथ में डाल दूंगा कटी हुई धनिया की पत्ती, सब बहुत ही अच्छी फ्लेवर आवा है। तो बिना प्याज लहसुन की बहुत ही टेस्टी आलू की सब्जी बनकर तैयार है। इसमें आप ढक दूंगा और दो मिनट के लिए इस तरह से इसमें बॉईल होने दूंगा ताकि आलू में सारो मसालो चल जावा, कोई फ्लेवर आ जावा। तो इस तरह से आलू की सब्जी बनकर तैयार है। अब इसमें दो तीन बार आप इस तरह से जो है ना चम्मच से दबाऊंगा आलू सब ना, ताकि गाढ़ो झोल बन जावा। तोड़ देना, तोड़ दूंगा आलू ना, दो तीन आलू ना इस तरह से आप तोड़ दूंगा ताकि झोल जो है ना अपना गाढ़ो गाढ़ो बना और क्वांटिटी सब्जी की सब बढ़ जावा। तो इस तरह से देखो अपनी जो आप पूड़ी बनाऊंगा आप अपनी आलू की सब्जी बनकर तैयार। तो पूड़ी के लिए ले ली मैं हाफ के जी आटा, साथ में आटा से मैं डालूंगी दो चम्मच ऑयल और अच्छे से आटा के साथ ऑयल ना मिक्स कर लूँगी।
देखो ना अपना आटो और तेल बहुत अच्छी से मिक्स हो चुका है। अब मैं डालूँगी थोड़ा थोड़ा करके पानी। आप हार्ड डो रेडी करेंगे, सॉफ्ट डो बिल्कुल भी रेडी नहीं करना, हार्ड डो रेडी करेंगा। ये ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं है, ज़्यादा हार्ड नहीं करना, लेकिन हार्ड ही डो रखना है, ठीक है। जिससे पूड़ी बहुत अच्छी बिला है और बहुत ही अच्छी पूड़ी बनेगी। अब अठा मैं डाल दूँगी अठा थोड़ा सा तेल और इस तरह से फिर से आप इसमें गूँथ लूँगा आटा ना, पंच दूंगा, बहुत अच्छी सा अपना डो रेडी होगो। जितना गूँथांगा आटो उतना ही सॉफ्ट बनोगो और बहुत ही अच्छी पूड़ी उतरेगी। सारी पूड़ी फूलेगी, मैं थाना आगे चलकर दिखाऊंगी। हर एक पूड़ी फूलेगी, सॉफ्ट भी बनेगी, तो बहुत ही अच्छी पूड़ी बनने वाली। अब इसमें मैं लगभग 20 मिनट के लिए, 15 से 20 मिनट के लिए ढककर छोड़ दूँगी सेट होने के लिए। उसके बाद आप पूड़ी बनाऊंगा। तो देखो 10 से 15 मिनट हो चुका है, अपना डो बहुत अच्छी सा रेडी हो चुको है। इस तरह से फिर से एक बार इसमें मैं गूँथ लूँगी, मल्हार दे दूँगी इस तरह से। आ, फिर से फिर आप क्या करेंगा, इसमें से थोड़ी थोड़ी सी लोई लूँगा, छोटी छोटी लोई, ज़्यादा बड़ी लोई नहीं लेनी है। आप जिस साइज़ की रोटी बनाओ ना उससे छोटी लोई डो बॉल्स लूँगा इस तरह से, देखो छोटी साइज की। फिर इसमें इस तरह से प्रेस करेंगे हाथ से और इस तरह से सभी नपा कर लूँगा। तो फिलहाल मैं थाना चार पूड़ी बनाकर दिखाऊंगी इस तरह से कर ली। देखो आप चकला बेलन ले लिया, हाँ इसमें बेल लूँगा, सर्कल की शेप में बेलूँगा। मैं सूखो आटो लगा रही हूँ, थे चाहो तो अठा तेल भी यूज़ कर सको। तो इस तरह से अपनी बहुत अच्छी सी पूड़ी बनकर तैयार हो जाओगी। और देखिए मैं थाना दिखाऊंगी हर एक पूड़ी फूलेगी। मैं थाना मैथड बताऊंगी कहीं फूलानो उसने सब पूड़ी किस तरह से फूल सका। बहुत जन की प्रॉब्लम है कि उनकी पूड़ी फूला नहीं है, तो इस मेथड से बनाई थारी पूड़ी सारी एक एक पूड़ी फूलेगी। देखो इस तरह से तो यह पूड़ी अपनी बन चुकी है। इसमें आप निकाल लेंगे एक प्लेट में। इस तरह से मैं थाना सारी चार पूड़ी जो मैं बेलूँ ना, चारों पूड़ी थाना दिखाऊंगी। देखो खुद ब खुद फूल रही ना, और जब नहीं फूलन तो हल्को सा उसने उसी जिससे थे तल रहा हो ना, इसी से हल्को सा दबा दो, वो अपने आप फूल जाओगी। इस तरह से देखो तो सारी पूड़ी जरूर देखियो, था ना समझ में आ जाओगे। मैं केन कर हल्की से नहीं फूला ना तो हल्को से उसने दबा दो छलनी से, जिससे आप छाना है ना पूड़ी ना छान कर निकालना। हाँ देखो इस तरह से हल्को सा प्रेस करो, पूड़ी फूलने लग जावा, कोई प्रॉब्लम नहीं आवा, सारी पूड़ी फूला है। तो देखो अपनी पूड़ी सारी फूल चुकी है ना। इस तरह सारी पूड़ी फैलेगी। इस मेथड में तो जरूर बनाइए, सारी पूड़ी फूला सॉफ्ट भी बना, फोसड़ी पूड़ी बना, बहुत ही अच्छी बना है। तो अब थाली देखो अपन सर्व करेंगे तो मेरी थाली तैयार है, हलवा बन चुका, पूड़ी बन चुकी, आलू की सब्जी, चने की सब्जी। तो इस navratri थी इसने जरूर ट्राई करो अष्टमी नवमी में। और अगर मेरे चैनल में थे नया हो तो मेरे चैनल ने सब्सक्राइब कर लो, ज़्यादा से ज़्यादा इसमें शेयर करो।